दोस्तों, आज मैं जो movie explanation करने जा रहा हूँ, एक साइको किलर की कहानी है, जो ड्रग्स देकर लड़कियों के साथ सोता था और इनके प्राइवेट पार्ट से निकलने वाले खून से इसे किक मिलती थी। अब क्राइम करते करते वो क्राइम की सारी हदें पार कर देता है। तो इस साइको की पूरी कहानी जानने के लिए वीडियो पूरा जरूर देखें। मूवी की शुरुआत में हमें नंदियाल नाम का ये गाँव दिखाया जाता है, जहाँ रात के वक्त इस घर में ये प्रेग्नेंट औरत खाना बना रही है। खाना बनाने के बाद ये एक साइको किलर की किताब पढ़ने लगती है। तभी इसका पति आता है और इसे ये किताब पढ़ते देख कहता है, तुम ये सब किलर वगैरह की किताब क्यों पढ़ती हो? अब ये कहती है, मैं तो बस तुम्हारे इंतजार में ऐसे ही पढ़ रही थी। फिर ये अपने पति को खाना देती है। इसके बाद आधी रात को इसे प्रेगनेंसी का दर्द होता है तो इसका पति इसे फौरन अस्पताल लेकर आता है। फिर नर्स इसे बाहर आकर बताती है कि आपको जुड़वा बच्चे हुए हैं। इसके कुछ सालों बाद हम देखते हैं कि इस कॉलोनी में एक कुत्ते के बच्चे को किसी ने मार दिया है। तब ये लोग मिलकर डिसाइड करते हैं कि हमें कॉलोनी में एक वॉचमैन रखना पड़ेगा। अब वॉचमैन जब अगले दिन रात में पहरा दे रहा होता है तो इस लड़के को जाते देखता है जिसके हाथ में खून लगा है और अगले दिन पता चलता है कि किसी ने खरगोश को मार डाला है। अब वॉचमैन इन सारे लोगों को इस बच्चे के घर लेकर आता है और बताता है, कल रात को मैंने इसके हाथ में खून देखा था। तभी एक और बच्चा अंदर से आता है। तब इन्हें पता चलता है कि ये जुड़वा बच्चे हैं, तो इनमें से जानवरों को कौन मारता है पता करना मुश्किल होगा। तभी इनके माता पिता बाहर आते हैं तो ये आदमी इनके पापा से कहता है, तुम्हारे दोनों बच्चों में से कोई एक जानवरों को मार रहा है, इसलिए तुम्हें इसका बचपन में ही इलाज करा लेना चाहिए। अब ये अपने दोनों बच्चों को लेकर एक साइकोलॉजिकल डॉक्टर के पास आता है। पहले Vijay को अंदर बुलाकर डॉक्टर इसके सामने खून बहाता है तो ये डर जाता है। इसके बाद Sagar को अंदर बुलाकर जब इसके सामने खून बहाया जाता है तो इसे खून देखकर मजा आता है। तब डॉक्टर कहता है, Sagar एक साइको पेशेंट है, लेकिन हम गोली दवा से इसका इलाज करने की कोशिश करेंगे। घर आने के बाद इसका इलाज तो शुरू हो जाता है, लेकिन इसके पापा को धीरे धीरे Sagar से नफरत होने लगती है। वो इसे कभी प्यार नहीं करते, जिससे Sagar हमेशा दुखी और गुस्से में रहता। एक रोज बाहर से चिल्लाने की आवाज आती है। बाहर जाकर देखने पर पता चलता है कि Sagar ने Vijay को बैट से मार दिया है, जिससे इसके सर से खून बह रहा है। ये देखकर इसका पापा Sagar को मेंटल हॉस्पिटल भेजता है और इसकी माँ के ना चाहते हुए भी Sagar को मेंटल हॉस्पिटल जाना पड़ता है। अब इसके कई साल बाद की कहानी दिखाई जाती है, जहां Vijay बड़ा हो गया है और ये सबसे बहुत प्यार करता है और सारे लोग खास तौर से इसके मम्मी पापा भी इससे बहुत खुश हैं। इसके बाद हम स्वाति नाम की लड़की को देखते हैं जो अपने मम्मी पापा के साथ रहती है, पर इसके पापा पैरालाइज हैं। अब एक रोज Vijay और स्वाति एक दूसरे से टकरा जाते हैं। फिर इन्हें पता चलता है कि वो तो एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं और इनकी दोस्ती हो जाती है। इसके बाद Vijay जब घर आता है तब देखता है कि इसकी माँ अपने दूसरे बेटे Sagar को बहुत याद करके रो रही है। तब ये Sagar से मिलने मेंटल हॉस्पिटल आता है। Sagar अभी भी साइको है। तब ये Sagar से कहता है, मैं चाहता हूँ तू जल्द से ठीक होकर घर आ जा। इसकी बात सुनकर Sagar गुस्से से चला जाता है। अगले सीन में हम इन लड़कों को देखते हैं जो दुकान से सिगरेट लेकर 2000 का नोट देते हैं। छुट्टा ना होने पर ये 500 का छुट्टा इस मैकेनिक से मांगते हैं। फिर इसी रात में हम इन लड़कों को देखते हैं जो कॉलोनी की पावर बंद करते हैं और ये मैकेनिक इस घर में घुसता है। फिर ये लोग खिड़की पर अगरबत्ती लगा देते हैं जहाँ लड़की सो रही है। इधर कुछ महीनों में स्वाति Vijay को पसंद करने लगती है। इसकी सहेलियां इससे कहती हैं जल्दी ये बात Vijay को बता दे वरना देर हो जाएगी। ये सुनकर वो Vijay से कहती है इसे अकेले में इससे कुछ बात करनी है, तो वो इसे क्लास खत्म होने के बाद अकेले मिलने को कहती है। क्लास खत्म होने के बाद अकेले में Vijay को ये I love you कहती है। तब Vijay भी इसे हाँ कर देता है और दोनों का लव अफेयर शुरू हो जाता है। अगले दिन कोर्ट से ये दो क्रिमिनल छूटते हैं जिन्होंने रेप किया था और ये लोग बारिश में भीगती हुई स्वाति को देखकर इसका रेप करने का प्लान बनाते हैं। ये दोनों स्वाति को बाजार, मंदिर, हर जगह फॉलो करते करते घर तक आ जाते हैं। अब स्वाति घर से निकल कर जाती है तो ये लोग इसका पीछा करते हैं। शहर से दूर इस जंगल में ये लोग स्वाति के पीछे पीछे आते हैं। अब यहाँ इसका रेप करने की कोशिश करते हैं। स्वाति भागती है और छुप जाती है। फिर अपने बाल में लगाने वाले कांटे से ये एक को मार डालती है। इसके बाद दूसरे के सामने आकर ये इसे भी मार देती है। अब हमें पता चलता है कि स्वाति खुद चाहती थी ये दोनों इसका पीछा करे ताकि वो इन्हें जान से मार सके और ये पूरा मर्डर इसने प्लान किया था क्योंकि इसे इन सारे मर्दों से नफरत है जो औरतों पर जुल्म करते हैं और आज तक इसने बहुत सारे खून इसलिए किए हैं ताकि वो इन औरतों को बचा सके और ये इसने अपने पापा की बहन के मरने के बाद शुरू किया था। इधर पुलिस इन मर्डर केस को लेकर परेशान होती है। तभी इंस्पेक्टर अपने सीनियर इंस्पेक्टर को कॉल करता है। तभी अपने जूनियर से लेडी टाइगर के बारे में पूछता है। इसके बाद हम इस लेडी इंस्पेक्टर को देखते हैं जिसे लेडी टाइगर कहा जाता है और इसे भी गलत काम करने वाले मर्दों से सख्त नफरत है। ये अपने सीनियर ऑफिसर के पास आती है तो इसे नंदियाल का केस दिया जाता है। अब ये सारी डिटेल लेकर नंदियाल आ जाती है। इधर स्वाति अपनी मम्मी पापा को बस में बिठाती है क्योंकि वो इलाज के लिए कहीं जा रहे हैं और घर आकर अखबार में क्रिमिनल की न्यूज़ देखकर इसे मारने जाने का प्लान बनाती है। तभी दरवाजे पर लेडी टाइगर आती है और दरवाजा खुलते ही सीधे घर में आ जाती है। तब हमें पता चलता है कि लेडी टाइगर स्वाति की मासी है। इधर Vijay का बर्थडे है तो ये अपने जैसे कपड़े लेकर मेंटल हॉस्पिटल Sagar से मिलने आता है और पिछली बार की तरह Sagar से कहता है अगर तुझे ठीक होना है तो डॉक्टर जैसा बोल रहे हैं वैसा कर। ये सुनकर Sagar इसका गला पकड़ लेता है लेकिन सारे लोग आकर इसे छुड़ा लेते हैं। इसके बाद Vijay गुस्से से घर आता है और अपने कमरे में चला जाता है। फिर अगले दिन जब इसकी माँ घर आती है तो अंदर से किसी के हंसने की आवाज आती है। खिड़की में से देखने पर पता चलता है ये Sagar है। Vijay जब Sagar से मिलने गया था तब इनमें झगड़ा हो गया था। Sagar Vijay को हॉस्पिटल में डालकर खुद घर आ गया है। इधर लेडी टाइगर अमृता घर आती है जिसने आत्महत्या कर ली है और अमृता Vijay के कॉलेज में ही पढ़ती थी। घर की जांच करने पर इसे खिड़की के पास अगरबत्ती रखी दिखती है। इसके अगले दिन ये लड़की काम करते करते बेहोश हो जाती है। तब ये औरत इसके माता पिता को बताती है कि ये माँ बनने वाली है इसलिए बेहोश हो गई है। लोगों की बदनामी के डर से वो खुद इसे मार देते हैं। इसके बाद लेडी टाइगर इंस्पेक्टर जब यहाँ आती है तो यहाँ भी खिड़की के पास इसे अगरबत्ती मिलती है जो इसने अमृता के घर देखी थी। तो लेडी टाइगर अमृता के साथ पढ़ने वाले लड़के हर्षा के घर आती है जहाँ हर्षा बताता है कि इसने ही अमृता को मारा है क्योंकि वो इससे प्यार करने का नाटक करती थी और इसे धोखा दिया है। अब लेडी टाइगर को हर्षा के रूम में भी वही अगरबत्ती दिखती है पर ये यहाँ से चली जाती है। अब रात में जब ये घर आती है तो गेट खुला हुआ होता है। अंदर आते ही Sagar इस पर अटैक कर देता है। जब इसे होश आता है तो पता चलता है कि Sagar ने स्वाति का रेप किया है और शहर में जितने भी लड़कियों का रेप हुआ है और इन्होंने फांसी लगा ली, वो सब Sagar ने ही किया था। लेडी टाइगर पूछती है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? तब ये अपनी कहानी सुनाना शुरू करता है। जब इसके दोस्तों ने इसे ड्रग इस्तेमाल कराया था, इसके बाद इसने एक औरत के साथ संभोग किया था तो इसके प्राइवेट पार्ट से निकलने वाला खून देखकर इसे बहुत खुशी हुई थी, क्योंकि इसे बचपन से ही खून बहुत पसंद है। इसके बाद अगले दिन इसे एक बाबा मिला था जो गांजा पी रहा था। अब Sagar ने इससे पूछा, मुझे भी ये गांजा चाहिए, कहाँ मिलेगा? तब ये बाबा बताता है, करीब के जंगल में इसके झाड़ हैं और इनसे तुम ड्रग्स भी बना सकते हो। अब Sagar जंगल जाकर ये गांजे के झाड़ ढूंढ लेता है और इनसे ड्रग्स बनाना शुरू करता है और ये ड्रग्स का ओवरडोज वो पागल खाने जाकर Vijay को भी देता था, जिससे वो पागलों जैसी हरकत करे और सारे लोग इसे ही पागल Sagar समझे। और इन ड्रग्स से वो ये सारी अगरबत्ती भी बनाता है। इसके साथ ये लोग भी मिले हुए हैं जो पहले मोहल्ले की बत्ती बंद करते हैं, फिर ड्रग्स वाली अगरबत्ती उस घर में लगा देते हैं जो घर इनका टारगेट है। इसके बाद Sagar इन लड़कियों के साथ सोता है और इनके प्राइवेट पार्ट से निकलने वाले खून से इसे किक मिलती है। इसके कॉलेज में पढ़ने वाली लड़की अमृता और सारी लड़कियों के साथ सोकर इन सबको Sagar ने ही प्रेग्नेंट किया था, जिस वजह से वो सारी लड़कियों ने आत्महत्या कर ली थी। ये सारी बातें सुनने के बाद लेडी टाइगर दंग रह जाती है कि इतने सारे लोगों की जान लेने वाला ये Sagar है। तब Sagar कहता है वो इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती क्योंकि इसके खिलाफ इसके पास कोई सबूत नहीं है। ये कहकर वो चला जाता है। फिर लेडी टाइगर अगले ही दिन अपने सीनियर ऑफिसर के पास आती है और इसे सारी बातें बताती है। तब ये कहता है हम इसे अरेस्ट नहीं कर सकते, इसलिए डायरेक्ट उसका इनकाउंटर करना होगा। लेकिन ये प्लान की सारी बात Sagar सुन लेता है और अपने साथी की मदद से खुद हॉस्पिटल आकर Vijay की जगह सो जाता है और Vijay को बेहोश करके इस घर में ले आता है, जहाँ लेडी टाइगर ने इसे मारने का प्लान बनाया है। Vijay उठता है तो हैरान होता है कि वो कहाँ है और बाहर निकलता है तो लेडी टाइगर इसे Sagar समझकर इसे जान से मार देती है। अब सबको यही लगता है कि Sagar मर गया है। इसके माँ बाप को भी बहुत दुख होता है और वो अब हॉस्पिटल जाकर Sagar को Vijay समझकर घर ले आते हैं। अब स्वाति ने जितने भी खून किए थे वो सब केस भी लेडी टाइगर मरे हुए Sagar के ऊपर डालकर फाइल बंद कर देती है और स्वाति से कहती है, अब अगर तुम्हें औरतों के इंसाफ के लिए किसी की जान लेनी है तो पहले तुम पुलिस वाली बन जाओ। ये सुनकर स्वाति पुलिस का फॉर्म भरकर पुलिस बनने के लिए तैयार हो जाती है और इधर Sagar क्राइम करने के लिए बस में बैठकर दूसरे शहर के लिए निकल जाता है। यानी इस मूवी का अगला पार्ट भी जल्द ही आएगा और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। अब अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियो मैं आप तक पहुंचा सकूं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।